दोस्तों, आज बात करेंगे गन्ने की बुवाई के समय कौन-कौन से फर्टिलाइजर्स कितनी मात्रा में और कौन-कौन से माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कितनी मात्रा में हमें डालने चाहिए और किस प्रकार डालने चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध करूंगा, यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल पर इसी प्रकार के खेती संबंधित वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको जो नोटिफिकेशंस हैं वो समय से मिलते रहें और आप हमारे वीडियो लगातार देखते रहें। तो दोस्तों, जब हम गन्ने की बुवाई करते हैं तो उस समय हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमें मिट्टी की जांच अवश्य करानी चाहिए, क्योंकि दोस्तों हमारे बहुत से किसान मिट्टी की जांच नहीं करवाते हैं या नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों, इस समय हमें इसका जो प्रयोग है फर्टिलाइजर्स का और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का इस प्रकार करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों एक अनुमान के अनुसार ही कि हमारी मिट्टी में कितनी मात्रा में कौन से तत्व की कमी है, कौन सा तत्व कितनी मात्रा में है, उसका अनुमान लगा कर के ये करते हैं, क्योंकि हम मिट्टी की जांच नहीं करा पाते हैं तो हम इस प्रकार ही अपने फर्टिलाइजर्स का प्रयोग करते हैं और दोस्तों अपने माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का प्रयोग करते हैं, तभी हमें गन्ने की जो पैदावार है वो मिल पाती है पूरी और उससे जो उत्पादन मिलता है रोग रहित उत्पादन मिलता है और ज़्यादा उत्पादन मिलता है, जिससे हमारा लाभ भी बढ़ जाता है। तो दोस्तों, जब हम अपने गन्ने की बुवाई करते हैं तो उस समय यदि हम मिट्टी की जांच नहीं करवा पाते हैं तो हमें लगभग 60 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से डीएपी डालनी चाहिए और दोस्तों करीब 40 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से एमओपी डालनी चाहिए। इससे हमारे जो तीन जो मुख्य तत्व हैं उनकी पूर्ति हो जाती है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। क्योंकि दोस्तों जो नाइट्रोजन होती है उसका मुख्य काम है शुरू में अपने पौधे की विकास करना, यानी कि बढ़वार करना। और जो फास्फोरस होती है उसका जो काम है वह होता है जड़ों का विकास करना और पौधे का विकास करना। और दोस्तों जो पोटास होती है उसका काम है तने की मजबूती करना और विभिन्न रोगों से अपने पौधे को बचाना। और हम इनकी पूर्ति यदि कर देते हैं तो हमारी जो फसल है वो लगातार विकास करती रहती है, जिससे हमें कुल मिलाकर रोग रहित ज़्यादा उत्पादन कम खर्च में मिल पाता है। और दोस्तों इसका जो पूर्ति हम करने के बाद हम बुवाई कर देते हैं तो हमें ज़्यादा उत्पादन मिलेगा, क्योंकि हमारी जो फसल होगी वो अच्छा विकास करेगी। और दोस्तों बात आती है यूरिया की। जब हम यूरिया का जो प्रयोग करते हैं वो करीब पहला जो प्रयोग है हमें 40 के दिन के आसपास करना चाहिए, उसके बाद एक महीने के अंतर पर हमें यूरिया का प्रयोग करना चाहिए। और दोस्तों, पहला यूरिया ज़मीन में देना ज़रूरी है। और दोस्तों, इसके बाद हम नाइट्रोजन की पूर्ति स्प्रे द्वारा कर सकते हैं, यानी कि जो यूरिया है उसका हम दो प्रतिशत का घोल बनाकर अपनी फसल पर छिड़काव करके नाइट्रोजन की पूर्ति कर सकते हैं, यानी कि हम यूरिया को बचा सकते हैं और अपने पैसे की बचत कर सकते हैं। और दोस्तों, अब बात आती है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की, क्योंकि दोस्तों जब हम मिट्टी की जांच नहीं करा पाते हैं तो हमें ये भी आभास नहीं होता है कि हमारे खेत में, हमारी मिट्टी में कौन-कौन से सूक्ष्म तत्वों की कमी है। तो दोस्तों, फिर हमें अनुमान के अनुसार ही इसका प्रयोग करना पड़ता है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए कि आप 20 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से फेरस सल्फेट का प्रयोग करें और दोस्तों 10 किलोग्राम जिंक सल्फेट का प्रयोग करें। और दोस्तों, यदि ये जिंक सल्फेट 21% है तो आप 10 किलो प्रयोग करें, और यदि ये 33% है तो इसका जो प्रयोग है 6 किलो से 8 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से हम कर सकते हैं। और दोस्तों, इसके बाद जो हमें प्रयोग करना है वो मैग्नीशियम सल्फेट, उसको भी हम 10 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से हमें प्रयोग करना चाहिए। और दोस्तों, और जो इसके बाद हमें प्रयोग करना चाहिए वो है कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट हमें 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से करना चाहिए। और दोस्तों, इसके बाद जो सुहागा होता है, यानी कि जो बोरेक्स होता है, उसका प्रयोग भी हमें 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बुवाई के समय हमें मिट्टी में मिलाना चाहिए। तो दोस्तों, यदि हम ऐसा कर लेते हैं तो हमें जो ज़मीन में जो पूर्ति हो जाती है, जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की जो तत्व होते हैं उनकी पूर्ति हो जाती है और इससे जो हमें उत्पादन मिलता है वो ज़्यादा मिलता है, क्योंकि दोस्तों इसके जो उत्पादन पर जो बुरा असर पड़ता है, यानी कि अच्छा असर पड़ता है और हमें जो उत्पादन मिलता है वो ज़्यादा मिलता है। क्योंकि दोस्तों, जब सारे सूक्ष्म तत्वों की पूर्ति हो जाती है तो उसकी कमी के लक्षण हमारी फसल पर नहीं आ पाते हैं, यानी कि उससे संबंधित जो हमारी फसल अवरुद्ध हो जाती है, विकास रुक जाता है, वो नहीं रुक पाता है और हमारी फसल का जो विकास है अनवरत चलता रहता है, जिसके कारण हमें जो उत्पादन मिलता है वो ज़्यादा मिलता है। तो दोस्तों, इस प्रकार आप अपनी फसल पर यानी कि मिट्टी में बुवाई के समय हमें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स मिलाकर अपनी फसल को विभिन्न सूक्ष्म तत्वों की पूर्ति करके ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ इस वीडियो करते हैं समाप्त। अगले वीडियो में कोई नया टॉपिक लेकर फिर मिलेंगे, तब तक के लिए दीजिए आज्ञा। नमस्कार।